हेलो दोस्त, virtuous चैनल में आपका स्वागत है। आज का सेशन स्पेसिफिकली उन बच्चों के लिए है जो अपकमिंग जो सेशन रहेगा अपने बैंकिंग सेक्टर की डिफरेंट एग्जाम्स का, उनमें अपीयर होना चाहे। तो अगर अपने देखें calendar, सबसे पहली एक्टिविटी होती है कि भाई IBPS एक calendar रिलीज करता है, calendar रिलीज हो चुका है और उसमें टेंटेटिव डेट्स भी आ गई कि कब किस एग्जाम का किस पीरियड में एग्जाम से प्री होंगी, कब मेंस होंगी। तो इसमें जो आपकी 2024 में जो 2024 में जो एग्जाम्स होनी है उनकी बैंकिंग सेक्टर के मेन आप देखिए कितने वो, एक तो आरआरबी जो रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं उनके लिए एक एग्जाम होती है जिसमें आपका एक तो क्लर्क या उसको ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज भी बोलते हैं, दूसरा स्केल वन के लिए होती है, कुछ पोस्ट स्केल टू और स्केल थ्री की भी होती है, लेकिन स्पेसिफिकली अपने क्लर्क और स्केल वन की चर्चा करें। तो सबसे पहला जो एज पर calendar भी और जो प्रीवियस रिकॉर्ड है उसमें भी सबसे पहले जो एग्जाम्स होती है वो आरआरबी वाली, rrb po, rrb clerk. उसके बाद आपके होती है IBPS की, IBPS, और फिर होती है एसबीआई की। इन सभी में IBPS में भी पीओ भी होता है, क्लर्क भी होता है, और इसमें भी पीओ एंड क्लर्क बहुत होते हैं। तो अब सबसे पहले ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, लेकिन इनमें कोई बहुत टाइम नहीं होता है। जैसे मिड अगस्त में अगर शुरू हुई, मिड ऑफ अगस्त से, ये मानो कि फर्स्ट एग्जाम आपकी मिड ऑफ अगस्त से कोई प्री शुरू हुई, तो अब देखिए आज के दिन अगर आप देखें तो सिर्फ एसबीआई क्लर्क मेन के अलावा कोई एग्जाम बाकी नहीं बची। एसबीआई क्लर्क के मेन के अलावा सभी एग्जाम्स हो चुकी हैं और वेल विद इन हो चुकी हैं। तो बहुत थोड़े से पीरियड में ये काफी एग्जाम्स होती हैं। और मीन मीन वाइल जो इनकी सिमिलर कोई एग्जाम है, जैसे कोई एलआईसी में फॉर्चुनेटली मान लो डब्ल्यू की तो निकलती है वैकेंसी, उनमें वही पैटर्न है, और असिस्टेंट की निकल गई तो एक वो भी इसी ड्यूरेशन में आएगी। उसके बाद में ईपीएफओ की वैकेंसीज, ईपीएफओ वैकेंसीज निकलती हैं, एलआईसी में निकलती हैं, कुछ जो दूसरे बैंक्स हैं वो डायरेक्ट असिस्टेंट मैनेजर के लिए भी लेते हैं उनकी भी, लेकिन अपने स्पेसिफिकली इन जॉब्स की चर्चा करें तो आज के सेशन में अपने करेंगे जो सबसे पहले आपके एग्जाम आने वाली है वो है आरआरबीज की, तो उन्हीं की चर्चा आज के सेशन में करेंगे।
तो देखिए, अब जो भी बच्चा अपीयर होना चाह रहा है कि भाई मैं RRB PO RRB clerk के लिए, तो उसमें ओबियस है कि वो ये देखता है कि एग्जाम्स हैं कब। तो अगर एज पर calendar चले और वैसे भी अगर प्रीवियस रिकॉर्ड ट्रैक करें तब भी इसकी टेंटेटिव डेट से जो प्री के लिए आई है दोनों की, दोनों के लिए जो प्री की डेट से आपकी आई है वो थर्ड से लेके एटीन्थ अगस्त, तीन से लेके अठारह अगस्त तक के बीच में है। थर्ड टू एटीन जो भी वीकेंड है उनमें थर्ड टू एटीन्थ अगस्त के बीच में आपके इन एग्जाम्स का शेड्यूल्ड है प्री का, ठीक है। और जो मेंस की डेट आई है, मेंस में आपकी डेट स्केल वन या जिसको मैं पीओ कहूं उसकी 29 सितंबर की आई है और ये एक वीक बाद में सिक्स अक्टूबर को आई है। इस साल भी अगर आप 2028 का भी देखें तो ये भी अगस्त में ही था एग्जाम आपका, और ये सितंबर अक्टूबर में ही ये एग्जाम्स थे, मतलब मोर और लेस वैसा सा ही शेड्यूल था, कोई दो पाँच दस दिन उल्टा। इनसे जो मेंस की एग्जाम थी वो प्री पोन्ड थी, इनसे भी पहले थी, जो इस साल दिखाई जा रही है इससे पहले ही हुई उल्टी, और पहले पीओ की हुई और फिर क्लर्क की हुई एक वीक के गैप के साथ। और पीओ और क्लर्क, पीओ की इसलिए पहले क्योंकि पीओ का फिर उनको इंटरव्यू भी कंडक्ट करनी होती है और फिर सिलेक्शन भी देना होता है और रिजल्ट भी आप देखें फर्स्ट जनवरी को आपका रिजल्ट भी आ गया। जो आप देखिए जो फॉर्म फिल आप आप ये मान के चलिए कि जो इसका notification आपको मिलेगा, notification आप मान के चलिए आपका मिड ऑफ जून जैसे ये आया, मिड जून में आपको notification मिला और दिसंबर जाते जाते आपको जॉब मिल जाएगी। दिसंबर जाते जाते इसमें सभी एग्जाम फॉर्मेलिटीज होके और आपको जॉब मिल जाएगी। बच्चों ने अभी रिसेंट ज्वाइन कर रहे हैं क्लर्क के, अपने भी चैनल से कुछ बच्चे सिलेक्ट हुए जो ज्वाइन कर रहे हैं। तो ये इसकी स्केल वन और ये क्लर्क, और फाइनल रिजल्ट फर्स्ट जैन को फाइनल रिजल्ट भी 2025 होगा, उसमें रिजल्ट भी आ जाएगा। तो ये बहुत ही एक सबसे अच्छा, अगर कोई बच्चा जो नया है उसके लिए मैं बताऊं कि एक ही टाइप की आप काफी एग्जाम्स एक ही साल में और बहुत से छोटे से टाइम में दे देते हैं। तो अगर बाय the way किसी पर्टिकुलर दिन आपका कोई वजह हो गई, भाई आप बीमार हो गए, हेल्थ इश्यू है, कोई और ऐसी परिस्थितियां बन गई कि उस पर्टि वैसे तो प्रिपरेशन ओवरऑल अच्छी थी बट उस एग्जाम में आप वैसा परफॉर्म नहीं कर पाए, तो एक ही टाइप की छह एग्जाम तो यही होगी भाई। आरआरबी की आपकी दो, आईबीपीएस की दो और एसबीआई की तो छह एग्जाम होगी। तो ये तो नहीं है कि छहों ही दिन आपके साथ कोई प्रॉब्लम रहेगी। तो जिस भी बच्चे की प्रिपरेशन अच्छी है वो शॉर्ट लिस्ट हो जाता है और बहुत जल्दी जॉब मिल जाता है। और दूसरी, आप जितने भी एग्जाम्स देखेंगे उसकी प्रक्रिया लंबी है। इसमें बड़ा आईबीपीएस का अब तक ये तो मानना पड़ेगा कि इसने बिल्कुल अपना शेड्यूल है वो टाइट।
अब इसमें चलें कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, भाई जो फॉर्म फिल करेगा तो फिर वो भी ये भी देखेगा भाई मैं फॉर्म फिल कर सकता हूँ, नहीं कर सकता। तो इसमें एक तो है आपका एज का, तो एज का सबसे बड़ा है। तो एज में अगर आप देखें तो एज आई थिंक इसमें क्लर्क के लिए है 18 से लेके 28 तक, 18 इयर्स टू लेके 28 ईयर। और जब भी notification आएगा, notification जब भी आएगा तभी से ये बेस डेट इसको मानेंगे, बेस डेट ये उसी महीने में लेंगे। जैसे जून एक छः चौबीस ले ली, जैसे जून का अभी जून में जैसे आया तो बेस डेट आपकी फर्स्ट जून 2024 को बेस बेस डेट मान लेंगे। भाई इसी से काउंट करेंगे कि वो 18 का 18 से कम नहीं हो, 18 कंप्लीट कर चुका हो और 28 से ऊपर नहीं हो, 18 से, ठीक है। तो और पीओ के लिए दो साल का रिलैक्सेशन है, मैक्सिमम है 18 से 30, ये है जनरल के। अगर आप ओबीसी का देखें तो मैक्सिमम एज में रिलैक्सेशन होता है हमेशा, तो इसमें आपको तीन साल का है। एससी एसटी को अगर आप देखें, एससी एसटी को तो इनको पांच साल का रिलैक्सेशन है दोनों में, पीओ और क्लर्क। अगर परमानेंट डिसेबल है, डिसेबल कैंडिडेट्स को इसमें टेन इयर्स का, और जो आर्मर्ड एक्स सर्विसमैन जो होते हैं उनको इसमें रिलैक्सेशन कितना होता है, जितनी उनकी लेंथ ऑफ सर्विस है plus three years, but maximum यहाँ फिफ्टी इयर्स का भी राइडर है। उसी तरह से जो कोई विडो डिवोर्सी वो है उनके लिए भी है। विडो डिवोर्सी अगर इसी में अगर हमने ओबीसी एससी एसटी, वैसे ही अगर विडो और डिवोर्सी जो महिलाएं हैं अगर उनका आपने देखें तो उसमें जनरल के लिए वो थर्टी फाइव है, ओबीसी के लिए थर्टी एट है, और जो एससी एसटी की ऐसी महिलाएं हैं तो उनका फोर्टी इयर्स तक उनकी मैक्सिमम एज लिमिट वही रिबेट होती है। तो ये तो आ गया आपका एज का। अब क्वालिफिकेशन का है तो क्वालिफिकेशन इन दोनों के लिए, कल को पीओ, क्लर्क और पीओ बोथ के लिए ही सिंपल ग्रेजुएशन है, किसी भी स्ट्रीम में किया हुआ होगा ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन है, क्लियर होना चाहिए और कुछ भी इसमें राइडर आपके नहीं। अब एक ये क्या जो जॉब है ये स्टेट वाइज है, स्टेट वाइज जॉब है, तो एक इसमें लोकल लैंग्वेज का भी रहता है। फिर जिस स्टेट से आप अपीयर हो रहे हैं, फॉर्म फिल जिस अपीयर जिस स्टेट से आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो वहां की आपको लैंग्वेजेस देख लीजिए। बहुत स्टेट ऐसे हैं जिसमें हिंदी भी है, कुछ में इंग्लिश भी है और कुछ में दूसरी भाषाएं भी। तो आप ये देख लीजिए कि वहां की लोकल लैंग्वेज जो है वो आपको आनी चाहिए। कितनी का आनी चाहिए कि आप उसको पढ़ लें, बोल लें, लिख लें, इतनी बस।
अगर आपने वहाँ से कोई पढ़ाई लिखाई कर रखी है, वहीं से पढ़े हो, तो सिर्फ अगर एट्थ एंड ऑनवर्ड, एट्थ और ऑनवर्ड कहीं भी आपके अगर वो जो वहाँ के स्टेट की लोकल लैंग्वेज है उसको सब्जेक्ट अगर आपके रहा है, सब्जेक्ट अगर रहा है तो आप सिर्फ उसका प्रूफ दे दीजिए, वो सफिशिएंट है। भाई उसकी जो भी कोई आपके मार्कशीट में कहीं भी जिक्र हो कि भाई ये सब्जेक्ट जो है ये मुझे मैंने पढ़ा हुआ है, तो आपको एक एलपीटी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, एलपीटी, उससे गो थ्रू नहीं होना पड़ेगा, एलपीटी से गो थ्रू नहीं होना पड़ेगा। अदरवाइज क्या होगा, अगर वो लैंग्वेज आपके नहीं रही है उस स्टेट की लोकल लैंग्वेज, तो फिर आपको ज्वाइनिंग से पहले वो एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं एलपीटी, जिसमें मेनली आपका राइटिंग, स्पीकिंग ये देखते हैं कि भाई आप लिख सकते हो क्या, बोल सकते हो, और रीडिंग पढ़ सकते हो। जैसे आपको कोई पेपर दे दिया, वो उस लैंग्वेज में वो पढ़वा लिया, कुछ डिक्टेट कर दिया नॉर्मल, वो चीजें लिखवा के आपसे देख ली, और फिर आपको वो मार्क्स देते हैं, शायद फोर्टी मार्क्स या ऐसे का कोई फोर्टी या सिक्सटी मार्क्स का एक कुछ छोटा सा टेस्ट उन्होंने बना रखा है, वो लेते हैं, और फिर जैसे आपने क्वालिफाई किया है नहीं, क्वालिफाई करना होता है जस्ट उसमें। तो अगर जिस भी बच्चे को लिखना, पढ़ना और बोलना आता है उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, वो आराम से क्वालिफाई कर जाता है। अदरवाइज वो आपको टाइम देते हैं और आप उसको भाई आपने नहीं दिया तो आपको वो ज्वाइन करवा लेंगे और आपको और एक चांस दे देंगे। और वो चांस कहाँ तक देंगे, मैक्सिमम लो एक बार चांस है वो छह महीने बाद का देते हैं, फिर छह महीने, बारह महीने, डेढ़ साल, लेकिन वो probation period with in probation आपको क्लियर करना ही करना पड़ता है, ये जरूर है। एक कंप्यूटर कंप्यूटर नॉलेज जो है वो इसेंशियल तो नहीं है, लेकिन आप खुद भी उसमें देखेंगे तो उसमें डिजायरेबल डिजायरेबल है, इसेंशियल नहीं है, डिजायरेबल। तो कंप्यूटर कहीं भी आपका, तो कंप्यूटर नॉलेज ये नहीं है कि आपको बहुत इनडेप्थ चाहिए, लेकिन आप वहाँ काम कर लें इस तरह का। और दूसरा कंप्यूटर अगर आपके कहीं सब्जेक्ट रहा है तो वेल है, कंप्यूटर एक सब्जेक्ट भी है इसमें, जिसमें ट्वेंटी मार्क्स का पेपर भी है आपका मेंस में, तो वहां भी हेल्पफुल रहेगा। और इसके लिए भी उन्होंने इसको डिजायरेबल बोला है, इसेंशियल नहीं बोला। तो ये आपकी हुई क्वालिफिकेशन। देन अगर अपने चलें आगे कि एग्जाम किस तरह से होती है, क्या पैटर्न होता है एग्जाम का, तो एग्जामिनेशन की जैसे अपने क्लर्क की करें, आरआरबी क्लर्क की, क्लर्क किसके लिए चर्चा हो रही है पूरी IBPS RRB के। तो आरआरबी क्लर्क में दो लेवल होंगे, एक प्री होगी एग्जाम, एक मेन होगी। प्री में जैसे जितनी भी वैकेंसीज है इन जनरल, जैसे पिछले साल का देखें तो करीब करीब नाइन थाउजेंड वैकेंसीज थी दोनों मिला के, दोनों मिला के मतलब फाइव थाउजेंड प्लस आपके क्लर्क की थी, और ये शायद आपके ए, कितनी थी, तीन चार हजार कुछ ऐसी शायद इतनी नहीं थी यार, आठ एक हज़ार ही थी, आठ एक हज़ार ही थी। ये तीन एक हज़ार थी, ये पाँच हज़ार थी, ये क्लर्क, ये पीओ वाली और ये क्लर्क वाली। तो इसमें क्या था कि जितनी वैकेंसी जिस स्टेट की है उससे करीब करीब दस ही गुना, टेन टू ट्वेंटी, एग्जैक्ट कुछ नहीं है इसका, टेन टू ट्वेंटी टाइम्स ये क्या करेंगे, लेकिन दस नहीं, जहाँ टेन टू ट्वेंटी टाइम्स से करेंगे, टेन हाँ ट्वेंटी मे बी ट्वेंटी के नज़दीक, टेन टू ट्वेंटी टाइम्स बच्चों को ये शॉर्ट लिस्ट करेंगे प्री में। ठीक है, प्री में आपके दो ही सब्जेक्ट है, एक रीजनिंग है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है, चालीस चालीस क्वेश्चन है, फोर्टी क्वेश्चन, फोर्टी क्वेश्चन, और जो टाइम दिया होता है वो जो टाइम दिया होता है वो टाइम दिया होता है आपको कंसोलिडेट, दोनों में मिला के टाइम देते हैं और वो देते हैं फोर्टी फाइव मिनट, और फोर्टी क्वेश्चन से और forty marks, forty question forty marks, each question one mark carry करता है, आउट ऑफ एटी फिर आपका रिजल्ट आता है पैंतालीस मिनट में जो। लेकिन यहाँ सेक्शनल कट ऑफ, ये नहीं कि एक सब्जेक्ट में आप बिल्कुल एक कोई करते रहे दूसरे को टच ही नहीं करे, ऐसा नहीं है। सेक्शनल कट ऑफ है, वो पेपर के अकॉर्डिंग वो बाद में डिसाइड करते हैं, तो उतने मार्क्स इंडिविजुअल में भी लाने हैं। ओवरऑल कट ऑफ फिर आपको क्लियर करनी। ओवरऑल कट ऑफ कैसे हुई भाई, मान लो वहां 500 वैकेंसीज थी और 20 टाइम्स उनको करना है, तो उसने कितना किया भाई, 500 की जगह वो कितना कर लेंगे, दस हजार बच्चों को सेलेक्ट किया। फिर वो देखेंगे कि दस हजार में कैटेगरी कौन सी है, जैसे जनरल के मान लो उन्होंने पांच हजार बच्चे लेने पांच हजार, तो जनरल की पांच हजार की ऊपर से नीचे तरफ ले लेंगे, जो सबसे जो टॉपर है वो एक नंबर हो गया, और जहां भी पांच हजार खत्म हो गया वो वहां तक वो नेक्स्ट राउंड के लिए या मेंस के लिए शॉर्ट लिस्ट कर ले। मेंस में पेपर क्या है, रीजनिंग है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है, और दूसरे में इंग्लिश या हिंदी जो आप चूज करेंगे वो है, एक जीए है जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर है। इसमें अगर आप देखें तो रीजनिंग में और इनमें कितने हैं भाई, क्वेश्चन सभी में चालीस है, इसके भी चालीस क्वेश्चन, इसके भी चालीस क्वेश्चन, यहाँ भी फोर्टी क्वेश्चन और ये भी, इनमें से दोनों में से कोई एक आपको चॉइस है, आप कोई भी एक ले सकते हैं। यहाँ भी चालीस क्वेश्चन और यहाँ भी चालीस क्वेश्चन, लेकिन मार्क्स क्या होगा, कंप्यूटर वाले चालीस क्वेश्चन के बीस मार्क्स होंगे, इसके बीस मार्क्स होंगे, जीए के चालीस के चालीस होंगे और इंग्लिश के चालीस के चालीस होंगे। यहां दोनों के इनके पचास पचास मार्क्स होंगे, पचास पचास मार्क्स यहां होंगे, यहां चालीस चालीस, तो यूं करके ये टोटल जो है ये टोटल हो जाएगा आपका टू हंड्रेड मार्क्स का, टू हंड्रेड मार्क्स का ठीक है। और इसके लिए भी यहाँ भी सेक्शनल टाइम नहीं है, कंसोलिडेट टाइम आपको मिलेगा। इन सभी जो आपने देखा कितने थे भाई, 200 क्वेश्चन, 200 मार्क्स, और लेकिन हर क्वेश्चन हर एक जैसा नहीं है, कंप्यूटर वाला आधे मार्क का भी है और ये 1.25 का भी है, और इसके लिए 2 घंटे का आपको कंसोलिडेट टाइम दे देते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ भी सेक्शनल कट ऑफ, यहाँ भी सेक्शनल कट ऑफ यहाँ भी रहेगी, राइट। तो इसके अलावा आप देखेंगे फिर आपका जो भी स्कोर है भाई, जिन भी बच्चों ने सेक्शनल, जिस बच्चे ने सेक्शनल कट ऑफ नहीं की किसी पर्टिकुलर, मान लो किसी बच्चे ने इन 3 सब्जेक्ट में, 4 सब्जेक्ट में बहुत अच्छा किया, लेकिन एक सब्जेक्ट में वो स्कोर नहीं कर पाया उतना जितना सेक्शनल कट ऑफ के लिए चाहिए था, तो वो शॉर्ट लिस्ट नहीं होगा, वो शॉर्ट लिस्ट नहीं होगा। तो जिन्होंने सेक्शनल कट ऑफ भी कर ली और फिर वो आपके अकॉर्डिंग मेरिट बन जाती है। तो यहाँ तो फिर कुछ भी नहीं है, डायरेक्ट सिलेक्शन ही है भाई, क्लर्क में आगे इंटरव्यू है नहीं, अगला फेज नहीं है, तो वही फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा जो भी आपकी। लेकिन प्री सिर्फ क्वालिफाइंग है, प्री के मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, मेंस की जो मेरिट बनेगी वही आपके लिए सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देखें एग्जाम पैटर्न पीओ के स्केल 1 में भी कोई बड़ा फर्क नहीं है। जैसे प्री में देखोगे रीजनिंग वही 40 क्वेश्चन, ये भी यहाँ भी 40 क्वेश्चन और 40 मार्क्स, ये भी 40 मार्क्स, और टोटल 45 मिनट का टाइम, यहाँ कोई डिफरेंस नहीं है। बट सेक्शनल कट ऑफ यहाँ भी है, सेक्शनल कट ऑफ यहाँ भी रहेगी। फिर प्री से आपको मेंस के लिए जो भी मान लो 15 गुना 20 गुना वो शॉर्ट लिस्ट कर लिया। अब शॉर्ट लिस्ट कर लिया, कर लिया उसके बाद मेंस के लिए में आए आप, तो मेंस में भी वही पेपर है जो आपके क्लर्क में है, reasoning, numerical ability, English, either English और हिंदी, जीए और कंप्यूटर, और वेटेज भी वही है। जैसे यहाँ 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स, ये भी 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स, यहाँ 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, यहाँ 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स और यहाँ 40 क्वेश्चन 20 मार्क्स, और वही 2 घंटे का टाइम, 2 घंटे का टाइम, ठीक है। तो 200 क्वेश्चन, 200 मार्क्स और 2 घंटे का टाइम, ठीक है। और यहाँ भी सेक्शनल कट ऑफ, मेंस में भी सेक्शनल कट ऑफ। अब जो बच्चे जैसे जितनी पोस्ट थी, नंबर ऑफ पोस्ट जितनी भी है, मान लो नंबर ऑफ पोस्ट एन है किसी पर्टिकुलर कैटेगरी, तो वहां से करीब करीब थ्री एन को वो शॉर्ट लिस्ट करेंगे फॉर इंटरव्यू, 3 टाइम्स को इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट करेंगे। यहाँ आगे इंटरव्यू भी होना, तो यहाँ मेंस में आप सेलेक्ट हो गए, मेंस में सेलेक्ट होने के बाद शॉर्ट लिस्ट हो गए मेंस के लिए, मतलब जो 3 टाइम्स इसमें इसमें आप आ गए, और फिर आपको इंटरव्यू के लिए, तो इंटरव्यू के 100 मार्क्स हैं, इंटरव्यू के आपके 100 मार्क्स हैं, और सेक्शनल कट ऑफ यहाँ भी है, यहाँ कितनी है अभी? जनरल के लिए है चालीस परसेंट या चालीस मार्क्स में कहूँ, और S C S T OBC इनके लिए और जो डिसेबल है इन सब के लिए थर्टी मार्क्स का, पाँच परसेंट की रिबेट है। ये इंटरव्यू। अब आपका फाइनल सिलेक्शन कैसे होगा पीओ पीओ के लिए जो आपने रिटर्न में मेंस का, मेंस की जो रिटर्न थी उसमें आपको जो मार्क्स मिले आउट ऑफ 200, मान लो 80 मार्क्स मिले आपको, 80 मार्क्स लिए आपने आउट ऑफ 200, और इंटरव्यू में आपके मार्क्स कितने आए, इंटरव्यू में मान लो 100 की थी, 60 मार्क्स आउट ऑफ 100 यहां भी आ गए। तो अब इसको क्या करेंगे, वो फाइनल जो स्कोर बनाएंगे वो एक वेटेड स्कोर है, उसमें मेंस प्लस इंटरव्यू का 80-20 का रेशियो है। मतलब आप इस 80 मार्क्स जो आउट ऑफ 200, मतलब आपने 80 200 में से आपने कितने मार्क्स लिए, 80 लिए, तो अगर एक में से करूं तो बटे 200, इसको 80 पर ले जाते हैं इंटू 80, तो ये कितना हो गया भाई 64 मार्क्स। तो ये आपका जो 80 मार्क्स थे ये वेटेड स्कोर इसका हो गया 60 हो गए, ये 80 20 100 पे ले जाएंगे, सॉरी 32, ये तो 200 पे हुआ है, तो, तो 100 पे लेके जाओगे तो ये 64 का आधा 32 बन गया। और इंटरव्यू का जो 100 मार्क्स है इसको आप लेके जाओगे 20 पे, मतलब एक तरह से जो 60 नंबर है इनका एक बटा पांच कर लीजिए, तो ये बन गए 12 नंबर, तो 32 और 12 44। तो अब ये जो स्कोर आया 80 आउट ऑफ 200 और 60 आउट ऑफ 100, ये दोनों मिलके बन गए आपके 44 आउट ऑफ 100, और यही वेटेड स्कोर है। ये आपका अल्टीमेटली सिलेक्शन करवाएगा। तो इस तरह से आपके मेंस और इंटरव्यू के क्लब करके उनका वेटेड स्कोर निकाल के फिर उसकी फाइनल आपकी। तो किसने रोल प्ले किया? मेंस एग्जाम ने। प्री यहां भी प्योरली क्वालिफिकेशन यानी वो क्वालिफाइंग नेचर की है, लेकिन मेंस के मार्क्स जोड़ेंगे, इंटरव्यू के जोड़ेंगे, 80-20 के रेशियो में जोड़ेंगे। ठीक है। अब छोटी छोटी एक दो चीज और है वो, जैसे एक वो जब जो भी बच्चे फॉर्म फिल करते हैं उनको एक सिविल स्कोर की भी उनकी रिक्वायर्ड होती है, जो बोले क्लर्क के क्लर्क इसके लिए करो, IBPS में करो, कहीं भी, तो सिविल स्कोर आजकल मांगते हैं। और CIBIL score should be equal और मोर देन 650। लेकिन अगर किसी बच्चे का कोई अकाउंट नहीं है, बैंक अकाउंट ही नहीं, बैंक अकाउंट नहीं है, तो उसकी कोई नीड नहीं है, फिर वो आपको सिविल स्कोर नहीं चाहिए। लेकिन अगर अकाउंट्स हैं उनकी जो डिटेल आप दे रहे हैं उन अकाउंट्स की नहीं दोगे तो पता लग जाता है आजकल, तो उनमें फिर सिविल स्कोर आपका मोर देन 65, 650 चाहिए, ये ज्वाइनिंग के टाइम की फॉर्मेलिटीज है। बट ड्यूरिंग जब भी आप फॉर्म फिल करें तो अकॉर्डिंगली अगर आपके कोई प्रॉब्लम है, जैसे कोई आपने कोई लोन किसी भी टाइप का ले रखा है और उसमें आप नहीं कर रीपे कर पाए हैं टाइमली और कहीं पेनलाइज हुए हैं तो आप उसको फटाफट उसको सिविल स्कोर को दुरुस्त कर लीजिए, ठीक है। एक आप जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो वो आपसे एक आइडेंटिटी बॉन्ड एक फिल करवाएँगे, वो अलग अलग बैंक्स का अलग अलग है। आरआरबीज में भी अलग अलग स्टेट का अलग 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 स्टेट का अलग अलग है। क्लर्क के लिए आई थिंक पचास हजार के आसपास है और इसके लिए एक से दो लाख का है आपके पीओ के लिए, ये क्लर्क के लिए। तो ये आपसे वो एक बॉन्ड फिल करवाते हैं, उसमें फिर पैसे नहीं देने पड़ते, लेकिन अगर आपने जो एक पीरियड उन्होंने स्पेसिफाई कर रखा है कि उससे पहले आई थिंक टू इयर्स का है, दो साल से पहले अगर आप जॉब छोड़ देते हैं तो फिर आपको जो बॉन्ड अमाउंट है वो बैंक को वापस जमा करवानी पड़ती है, ठीक है। प्रोबेशन पीरियड आप देखें क्लर्क के लिए छह महीने है, क्लर्क का सिक्स मंथ्स है और जो पीओ का है उसका दो साल का है। ये इसके अलावा अगर अपने देखें तो और क्या चीज है। अब अगर हाँ पेपर कैसा आता है, पेपर कैसा होता है तो आप इससे देख सकते हैं कि पेपर कैसा आता है। एक पेनल्टी ऑफ रॉन्ग नंबर, अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हैं, जैसे ये exam final selection interview exam वाले में देखें, यहाँ एक पेनल्टी ऑफ रॉन्ग नंबर भी है। जैसे आपने कोई भी प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी, क्या है mains, penalty of wrong number one fourth है, पेनल्टी फॉर रॉन्ग। अगर आपने गलत टिक कर दिया, ये जो एग्जाम आपकी है सभी ऑब्जेक्टिव टाइप है, ऑब्जेक्टिव टाइप है और ऑनलाइन है। ऑनलाइन दोनों ही एग्जाम ऑनलाइन प्लस ऑब्जेक्टिव है आपकी आरआरबी में तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। उसमें IBPS po और sbi po में फिर एक वो डिस्क्रिप्टिव आपको इंग्लिश का वो लेटर और ऐसे वो आते हैं, बट यहाँ तो एब्सोल्युटली ऑनलाइन है, ऑब्जेक्टिव है। अगर मान लो जितने भी मार्क्स की, अगर एक मार्क्स का क्वेश्चन गलत करोगे तो माइनस पॉइंट टू फाइव आपका होगा, और अगर आपने वन पॉइंट टू फाइव मार्क्स का किया तो माइनस आपका वन पॉइंट टू फाइव बटे चार हो गया, तो मतलब one fourth of penalty wrong number की भी है इसमें। एलपीटी आपका हो गया, सेक्शनल कट ऑफ का डिस्कशन हो गया, बॉन्ड का हो गया। अब अगर अपने कट ऑफ का देखें थोड़ा सा, कट ऑफ से आपको पेपर के लेवल का पता चले, पेपर का लेवल क्या रहता है। तो 2023 जो अभी रिसेंट गई अगर उसमें देखें तो वैसे तो इसमें क्या टोटल स्टेट वाइज निकलेगा, स्टेट वाइज ही आपकी वैकेंसीज है, स्टेट वाइज ही आपका जॉब है और स्टेट वाइज ही कट ऑफ है। कुछ स्टेट भाई जैसे आपके स्टेट में कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनका कम ही रहता है हमेशा, जैसे नॉर्थ ईस्ट है और आपका कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, यहाँ हमेशा ही कट ऑफ कम रहती है। कुछ जैसे आपका तेलंगाना है, ये सब कम रहती है। कुछ ऐसे हैं जो हाई रहते हैं, जैसे आपका उत्तराखंड है, उड़ीसा है, हिमाचल है, हरियाणा है, पंजाब है, इनके ज़्यादा रहते हैं। तो वो, लेकिन वो भी डिपेंड किस पे करेगा भाई, एक तो ट्रेंड है वहां का, वो भी करेगा क्योंकि वहां उस जॉब के लिए बच्चे ज्यादा प्रिपेयर कर रहे हैं। दूसरा, वहां नंबर ऑफ वैकेंसी उस पर्टिकुलर साल कैसी है, नंबर ऑफ वैकेंसी, उससे भी वो ऊपर नीचे। और पेपर का लेवल तो ऑब्वियस डिसाइड करेगा कि कट ऑफ कम और ज्यादा, लेकिन एक दूसरे स्टेट्स का जो कंपैरिजन मैं बता रहा हूँ वो वहां के पर्टिकुलर स्टेट के लिए नंबर ऑफ वैकेंसी करेगा। साथ ही कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां कम रहती ही रहती है, कुछ ऐसे हैं जहां ज्यादा रहती है। अब क्लर्क का अगर मैं प्री और मेंस देखूं 2023 का, तो क्लर्क की जो प्री की कट ऑफ थी वो आई थिंक पैंसठ से लेके पिचहत्तर तक के स्टेट वाइज कुछ इस तरह की थी, आउट ऑफ एटी मार्क्स, अस्सी में से पैंसठ पिचहत्तर से लेके पिचहत्तर, ठीक है। कुछ एक आध हो सकता है सिक्सटी फाइव से भी कम हो, एक आधा कोई सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव हो, ऐसा भी कोई हो। मेंस की एग्जाम अगर मैं देखूं तो यहाँ मेंस में आपके थे पचपन से साठ आउट ऑफ हंड्रेड, या मैं कहूं पचपन से या दो सौ का जो एग्जाम था उसमें करें तो एक सौ दस से एक सौ बीस मार्क आउट ऑफ टू हंड्रेड, ये आपके क्लर्क के लिए रही है। स्टेट टू स्टेट प्री में वेरिएशन ज्यादा होता है, प्री में कैटेगरी का बेनिफिट कम होता है, मेंस में कैटेगरी बेनिफिट ज्यादा होता है और गैप यहाँ थोड़ा सा कम होता है। पीओ का अगर देखें इसी साल का, तो पीओ की जो थी आपकी आई थिंक 45 से लेके 57 आउट ऑफ 80, ये कट ऑफ रही प्री की, स्टेट वाइज कुछ स्टेट में कम और कुछ में ज्यादा। और जो यहाँ जो मेंस की कट ऑफ आई उसमें एक मेंस की आई जो रिटर्न मेंस की, रिटर्न मेंस की आई वो 68 टू 80, अड़सठ से लेके 80 तक के कट ऑफ आई आउट ऑफ 200। फिर एक फाइनल कट ऑफ आई जिसमें आपका रिटर्न प्लस इंटरव्यू जुड़ के जो वेटेड बनी आउट ऑफ हंड्रेड, आउट ऑफ हंड्रेड बनी वो 43 से 52 तक के स्टेट इसमें जा रहे थे आउट ऑफ हंड्रेड, तियालीस से लेके बावन तक। कुछ स्टेट्स की कम थी, कुछ की ज्यादा थी, तो 43 टू 40, 55 ये वेटेड स्कोर था आपका आउट ऑफ हंड्रेड। इसमें एटी परसेंट आपका रिटर्न था, ट्वेंटी परसेंट आपका ट्वेंटी, एटी ट्वेंटी में इंटरव्यू करके इस तरह से चार भाग इसके, एक भाग इसका, और इस 80 को जो स्कोर आपके आया, जैसे 68 आया किसी के 200 में से, ठीक है, उसको आप लेके जाओगे 80 पर, ठीक है ना। तो इसको पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे, जो भी मार्क्स ही आए हैं उसको पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये यहाँ का वेटेड स्कोर आ गया, ठीक है। और वैसे ही जैसे आपके इंटरव्यू में सौ में से जो भी आए उसका वन फिफ्टी पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर लो, उसका ये आ जाएगा, दोनों को जोड़ दोगे वेटेड स्कोर आ जाएगा। तो इससे आपको थोड़ा सा एक लगा होगा कि मान लो किसी स्टेट की कट ऑफ ही 75 जा रही 80, 75 आउट ऑफ 80, मतलब हर मार्क्स एक है। इसका मतलब आपने मोर देन 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं 80 में से, और वो भी 45 मिनट में, तो उन क्वेश्चंस का लेवल क्या होगा। तो बैंकिंग सेक्टर की सबसे आसान एग्जाम अगर कोई है वो है आरआरबी क्लर्क। इसका कोई ऐसा लेवल नहीं है, मतलब बहुत आसान होते हैं क्वांट रीजनिंग प्री के दोनों ही, ठीक है। बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनके आउट ऑफ 80 80 बन जाते हैं। फिर आया मेंस, मेंस, मेंस का लेवल ओबीएस है, थोड़ा इससे बढ़ेगा, थोड़ा इससे बढ़ेगा, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहां भी दिख रहा है कि परसेंट, लेकिन फिर भी ये मेंस भी मुश्किल नहीं है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, आसान है कंपेरेटिवली मेंस भी इसका। पीओ ओबीएस है, पीओ का लेवल थोड़ा बेटर होता है, पीओ प्री भी बेटर होता है, आप यहाँ कट ऑफ से ही देख पा रहे हैं, और मेंस भी अच्छा खासा लेवल होता है यहाँ, ठीक है। तो अब जैसे जिन बच्चों ने भी एक बार प्रिपरेशन शुरू करी, उन्होंने शुरू करके उन्होंने पहले क्लर्क की कर ली, नहीं ये आरआरबी की कर, तो ओबीएस है उसकी कंटिन्यूशन में फिर आगे आप आईबीपीएस के भी एग्जाम्स देंगे, एसबीआई के भी दोनों एग्जाम्स देंगे, और एक साल में काफी आपकी वो ग्रूमिंग हो जाएगी, ठीक है। सिलेक्शन भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो आपकी प्रिपरेशन और आपके लेवल पर डिपेंड करता है। लेकिन जिन भी बच्चों का थोड़ा सा साइंस बैकग्राउंड है उनके लिए थोड़ा सा एज रहता है, साइंस बैकग्राउंड वालों के लिए थोड़ा एज है, लेकिन ऐसा नहीं है कि दूसरे जो बिना साइंस बैकग्राउंड बैकग्राउंड वाले बच्चे सेलेक्ट नहीं हो सकते। अब इसमें एक मैं और आपसे कहना चाहूंगा, इसको एक बार रिमूव कर लूं, कि जो भी बच्चे प्रिपरेशन करना चाहें इस नई साल में 2024 में, तो इस बैंकिंग सेक्टर की डिफरेंट एग्जाम्स की, तो अपने भी जो चैनल है virtuous है, उस पर पेड प्लेटफॉर्म भी है, और इसी virtuous के नाम से ही आपका भी जो अपनी चैनल है इस पे तो आप वीडियो देख ही रहे हैं, इस पे भी यूट्यूब पे वीडियोज अपने डालते रहते हैं इनके क्वांट और रीजनिंग के, ठीक है। और इसके अलावा एक पेड प्लेटफॉर्म भी है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के एंड पे उसके आपका डिटेल मिल जाएगा। उस पर पेड कोर्सेज भी हैं और पेड कोर्सेज अभी जस्ट एक लॉन्च हो रहा है आपके अपकमिंग एग्जाम्स 2024 के लिए, जिसमें क्वांट और मेंस रीजनिंग, क्वांट और रीजनिंग के रहेंगे, जिसमें आपके ये मान सकते हैं कि प्री और मेंस का मोर और लेस ये एक तरह से कंप्लीट टाइप पैकेज है, कंप्लीट टाइप पैकेज है प्री और मेंस का, क्वांट और रीजनिंग दोनों की ही, जिसमें लंबा रखेंगे इसको, I think more than two months का ये, ये रहेगा आपका। और प्री और मेंस दोनों के ही अल्टरनेटिव, मतलब जैसे वीक में चार दिन वो करवा लिए, दो दिन वो करवा लिए या तीन तीन दिन करवा लिए, इस तरह से करके करीब दो ढाई महीने तक इसको कम से कम अपने चलाएंगे। और जो भी बच्चा अगर ये पेड खरीदना चाहे तो अपनी एक खरीद सकता है। और इसके अलावा भी अपने चैनल पे आप अगर कंटेंट देखोगे ना, चैनल पे आप जो यूट्यूब पे जाके भी अपने virtuous चैनल पे जो आपकी प्लेलिस्ट है उसमें कंटेंट्स देखोगे तो क्वांट और रीजनिंग के प्री और मेंस दोनों का ही अथा कंटेंट, तो वहां से थोड़ा सा आपको अंदाजा आ जाएगा कि किस तरह का कंटेंट और किस तरह से पढ़ा रहे हैं। और फिर अगर आपको अच्छा लगे तो आप पेड प्लेटफॉर्म पर परचेज भी कर सकते हैं। तो चलिए भाई आज के सेशन में इतना ही। That's all for today session. Have a nice day. और अपना एक टेलीग्राम चैनल भी है, उसका नाम भी यही है virtuous. टेलीग्राम चैनल पे उल्टा आपको ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाएंगी, तो वो भी आप जो टेलीग्राम चैनल है वो भी आपका virtuous के नाम से ही है। टेलीग्राम चैनल पे जाके भी अगर आप जुड़ेंगे तो टेलीग्राम ग्रुप से आपको जोड़ देते हैं, अगर आप भेजते हैं अपनी लाइक। तो चलिए, that's all for today session. Have a nice day.